हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी टेक पर। तो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि गोरखपुर विश्वविद्यालय की तरफ से एक नोटिस आई है और साथ ही साथ मेरे पास registration फॉर्म भी यहाँ पे पड़ा है। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको registration फॉर्म भरना है और कैसे अपना registration कराना है, और साथ ही साथ जो नोटिस आई है गोरखपुर विश्वविद्यालय की तरफ से उसमें क्या बताया गया है, ठीक है, किस चीज़ पर नोटिस आई है। तो आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहले नोटिस में यहाँ पे दिया गया है जो आपका registration हो रहा था, पंजीयन हो रहा था, ठीक है, उसकी जो डेट है, लास्ट डेट, वह बढ़ा दी गई है, पाँच दिसंबर तक कर दी गई है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि सेमेस्टर वाइज होने के बाद जो आपके registration हो रहे हैं, ठीक है, और स्नातक, परास्नातक और साथ ही साथ शोध पाठ्यक्रम जो है उसमें भी registration हो रहा है, ठीक है, यानी कि Ph.D वालों में भी registration हो रहा है। इसी के क्रम में देखते हुए छात्र छात्राओं के पंजीयन के लिए जो तिथि है उसको पुनः दिनांक पाँच दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक विस्तारित किया जाता है, ठीक है। और इसके पहले भी इसको बढ़ा दिया गया था, लेकिन फिर से इसको बढ़ा दिया गया है और जो इसकी लास्ट डेट है वह है पाँच दिसंबर। आप में से बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि क्या यह पंजीयन जो है, पंजीयन वाला फॉर्म निकला है, registration फॉर्म निकला है, क्या यह ज़रूरी है, क्या registration कराना ज़रूरी है? तो यह बिल्कुल ज़रूरी है। अगर आपने registration नहीं कराया है तो आपको एग्ज़ाम में बैठने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको registration कराना ही पड़ेगा। जि-, जिन्होंने भी इस बार एडमिशन लिया है B A, B S C, B com, M M S C, M com या फिर शोध वाले में, तो उनको registration कराना होगा, क्योंकि इस बार पाठ्यक्रम चेंज हो गया है, ठीक है, सेमेस्टर वाइज कर दिया गया है। और साथ ही साथ आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से कुछ आपको फॉर्म मिल रहा है वहाँ पर दिन ऑफिस में, और इसी को आपको भर के वहाँ पर registration कराना है, ठीक है। जिसमें आप सभी लोग देख सकते हैं कि कुछ डिटेल्स आपको देनी है और सबसे पहले आपको प्रोग्राम का नाम डालना है कि आप, आपका प्रोग्राम मतलब कौन सा है, B A, B S C, B com या फिर M M S C, M com जो भी है, ठीक है, आपको यहाँ पर भरना है। और साथ ही साथ इसमें आपको ईयर भरना है, यानी कि फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर जो भी है, तो आप सभी लोगों का फर्स्ट ईयर ही होगा अभी, तो फर्स्ट ईयर इसमें डालना है। और last semester G P A, G P A का मतलब होता है ग्रेड पॉइंट एवरेज, तो अभी तो आपका लास्ट सेमेस्टर कुछ था ही नहीं, अभी आपका पहला सेमेस्टर होगा, तो इसको रहने देंगे। और फैकल्टी आपका जो भी फैकल्टी है, ठीक है, इसमें आपको डालना है, आर्ट फैकल्टी है या फिर, अ, साइंस फैकल्टी है, जो भी है, मतलब आपको इसमें डालना है। डिपार्टमेंट भी आपको इसमें डाल देना है। और O G P A, O G P A का मतलब जो होता है ओवरऑल ग्रेड पॉइंट एवरेज, इसको भी आपको खाली छोड़ देना है, ठीक है। और जिनका पहले से सेमेस्टर था उनका जितना भी, अ, ग्रेड पॉइंट आया है आप यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन जिनका फर्स्ट सेमेस्टर है उनको यहाँ पे खाली छोड़ देना है, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें अपना आईडी नंबर, अगर आपका आइडेंटिटी कार्ड बन गया है तो आपको आईडी नंबर डालना है, लेकिन आप में से बहुत सारे छात्र जो हैं फर्स्ट ईयर के होंगे, तो जिनका आईडी नंबर नहीं बना होगा, ठीक है, नहीं मिला होगा, तो यहाँ पे आप लोग खाली छोड़ देंगे। इनरोलमेंट नंबर जो कि आपको दिन ऑफिस से मिल जाएगा, और अगर आपका, अ, अ, फर्स्ट सेमेस्टर के अलावा कोई सेमेस्टर है तो आपको इनरोलमेंट नंबर मिल गया होगा, क्योंकि आपके मार्कशीट पर भी होता है और साथ ही साथ आपका, आपके दिन ऑफिस से आपको दे दिया जाता है, ठीक है, उसकी लिस्ट निकाली जाती है, उसमें आपका इनरोलमेंट नंबर होता है। तो अगर आपको अपना इनरोलमेंट नंबर नहीं पता है तो आप जाके दिन ऑफिस से पता कर लेंगे, ठीक है।
और अगले में आपको नेम इन फुल यानी कि आपको इसमें अपना नाम डालना है और इसमें अपने पिता का नाम डालना है, ठीक है। फिर अगर इसमें आपको हॉस्टल डालना है, अगर आप हॉस्टल में हैं तो इसमें आप लोग अपने हॉस्टल का नाम डाल देंगे, कौन से हॉस्टल में है, जैसे अगर एनसी में है तो एनसी हॉस्टल, ठीक है, जो भी है। और इसमें अपना रूम नंबर डाल रूम नंबर डालना है जिस भी रूम में आप लोग रहते हैं, ठीक है। अगला ऑप्शन है आपके सामने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी का, तो इसमें अपना मोबाइल नंबर डालना है और इसमें अपना ईमेल आईडी डालना है और साथ ही साथ इसमें अपना परमानेंट एड्रेस डालना है नीचे वाले में, यानी कि अपना पूरा नंबर जो आपके जो कि आपके निवास पर होगा, ठीक है, निवास प्रमाण पत्र पर, उसी को यहाँ पर डालना है। फिर आपको नीचे यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिख रहे होंगे, जैसे कोर्स टाइटल, कोर्स नंबर, ठीक है, ऐसे करके दिख रहा होगा। तो जो भी आपका कोर्स है उसके हिसाब से आप सभी लोग यहाँ पर डाल लेंगे, जो भी कोर्स का आपका टाइटल है, ठीक है, सभी लोगों का अलग अलग है तो यहाँ पर बताया नहीं जा सकता है सबका, तो आप लोग अपने हिसाब से यहाँ पर कोर्स टाइटल और कोर्स नंबर ई डाल लेंगे, ठीक है, और यहाँ पर सिग्नेचर ले लेंगे। तो अगर आपको इसमें से कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग डीन ऑफिस में जाके पूछ सकते हैं, ठीक है, वहाँ पर सबको बता दिया जा रहा है, क्योंकि बहुत से बच्चों का यह पहली बार है, तो इसीलिए यह जो सारी डिटेल भरने का प्रोसेस है वहाँ पर सभी को बता दिया जा रहा है, तो आप सभी लोग जाके वहाँ पर पता कर लेंगे, ठीक है। और इतना तो मैंने बता ही दिया। और साथ ही साथ जो इसकी लास्ट डेट है उसको बढ़ा दिया गया है, आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं पाँच दिसंबर तक। तो आई होप आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं हमसे अगली वीडियो में। Thank you so much.